दोस्तों चकोत्रा के रस में कुछ ऐसे रसायन है जो कुछ दवाओं का असर कम कर देते हैं या उनसे मिलकर शरीर में हानिकारक रसायनिक योगिक बना देते हैं इसलिए एक ही समय में आपको दवा और इसके रस का सेवन नहीं करना चाहिए चकोत्रा के कुछ अन्य रसायन जैसे नौरिन जैनिन नकारात्मक रूप से विविन दवाओं से इंट्रेक्ट हो सकते हैं और आपके अंग परनालियों को नुक्सान पहुँचा सकते हैं किसी भी नए उप्चार की सुरुआत से पहले अपने आहार में इसके रस के साथ दवाओं की इंट्रेक्ट के मामले में अपने डॉक्टर से सलाह जरूर ले